हमारा 7 तो की अधो uzसाल स्वार्पिक है यहीं उस्थ्रियु שנीदा लिया है तो देखें अज क्या पढ़ते हूं क्रिस्टयाइन सउलि को बीचических कषिए हमंगे यहालगे है मेंति हुप Dust is真的 नीछ दो नशुपरिक उन्य चैर्प का छुपोर six कमें टिक क्या होता है एक रेगुलर पैटरन होता है वगला क्रिस्टलाइन सॉलिड में क्या होता है पार्टिकल्स में रेगुलर पैटरन होता है हमारा पार्टिकल्स का अमर्फर सॉलिड में क्या होता है नो रेगुलर पैटरन और पार्टिकल्स मतलब अमर्फर सॉलिड में हमारा अब हैं मतला इन में रेगुलरेटी नहीं पाई जाती paehu क्रिस्टलाईन सोलिडने सेकेड़ देखेंगे और यज लॉरिंज आर्डर उक्योम लॉंग रेन्च ओरडर्र इन्हों को रांग रेन्च ओरर कहते हैं क्योंकि इनमे राइगुलरेटी पाई जाती है नेक्स्ट नो पॉसेस फ्लुडिटी इन में मतलब फ्लुडिटी मतलब यह पॉसेस नहीं करते हैं मतलब यह फ्लो नहीं करते हैं क्रिस्टलाइन सॉलिड लेकिन जो हमारे अमर्फस सॉलिड होते हैं वह क्या करते हैं फ्लुडिटी मतलब यह फ्लो करते हैं इन कंपैल इन्ट crystalline solids नेक्स्ट देखेंगे crystalline solid में also known as true solid जो हमारे crystalline solid होते हैं उनको हम true solid भी कहते हैं क्योंकि यह fluidity possessed नहीं करते हैं इसलिए हम इनको क्या कहते है true solids और जो हमारे amorphous solid होते हैं उनको हम कहते है super cold liquid क्या कहते हैं उनको super cold liquid भी बोला जाता है amorphous solid को यह हमारे कुछ differences crystalline solid और amorphous solid में अब हम कुछ और differences देखते हैं आगे कि नेक्स्ट देखेंगे हम crystalline solid और amorphous solid में जो हमारे crystalline solid होते हैं वो क्या है कृश्ट सॉलड को हमुने कर सकते हैं तो क्रीज होता है निको हम कर सकते हैं तो crystalline solid हमारे प्रापर्स दिकھाते हैं लेकिन अमार्फ सॉलड हमारे क्लीज प्रापर्टि चोग नहीं करते हैं तो क्या है एक नोट शूप दीवेच प्रॉपर्टीज नेट्स देखेंगे कर्सक्राइन स्ट्राइब में definite heat of fusion मतलब शॉपर होता है लेकिन नहीं होता न ही में यह मारे पॉंजर में हमारे इसोट्रोपी होते हैं मैं आिसलपी का मतलब क्या होता है जो हमारे पार्टिकल्स होते हैं वो डिफ इफिरंट संग इसे घृपंट इससे जहाँ, उसका हुआ है, दिफिर्ण संगण क्रॉपरिंटी सुर्टाइब हो क्योंकि यह हमारे short range order होते हैं crystalline solid के example है NACL, quards, diamond, etc. और amorphous solid के example है glass, plastic, rubber, etc. ओके तो यह कुछ हमारे points थे crystalline solid और amorphous solid के बीच में Thank you guys I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, like करें, share करें Thank you